Hello everyone, welcome to IAS Origin. This is Anubhav Deepani, faculty at IAS Origin. आज के इस वीडियो में हम लोग one of the greatest revolution of this world के बारे में समझने वाले हैं, जिसे हम अमेरिकन रिवॉल्यूशन के नाम से जानते हैं। जिस तरीके से अंग्रेजों ने भारत को एक वक्त पर अपना गुलाम बनाया था, उसी तरीके से अमेरिका को भी अपना गुलाम बनाया था और अमेरिका ने भी अंग्रेजों से लड़कर अपने देश को आजादी दिलाई थी, जिसे हम लोग अमेरिकन रिवॉल्यूशन के नाम से जानते हैं। फर्क सिर्फ इतना है कि ब्रिटिशर्स की 15 कॉलोनीज इंडिया में थी, लेकिन अमेरिका में ब्रिटिशर्स की सिर्फ 13 कॉलोनीज थी। अब इस रिवॉल्यूशन को थोड़ा सा डिटेल में समझने की कोशिश करते हैं। देखिए, ब्रिटिशर्स ने अपनी 13 कॉलोनीज जो हैं वो यूएसए में स्टैब्लिश कर रखी थी, वो भी एग्जैक्टली इनके ईस्टर्न कोस्ट पर, और वहीं से पूरा का पूरा जो अमेरिका है वो ब्रिटिशर्स के अंडर आ चुका था। अब इस अमेरिकन रिवॉल्यूशन के बहुत सारे अलग-अलग कारण भी हमें देखने को मिलते हैं। सबसे पहला जो कारण हमें देखने को मिलता है वो है इकोनॉमिक रीजन। इकोनॉमिक रीजन सबसे बड़ा यह था कि ब्रिटिशर्स ने अमेरिकन्स के लिए नेविगेशन लॉ 1651 एस्टैब्लिश कर दिया था। अब इस नेविगेशन लॉ में होता यह था कि जो भी चीजें अमेरिका में उगती थी, जैसे कि टोबैको या पोटैटो या फिर रबर या फिर चाय, अगर अमेरिका से वो चीज मान लीजिए इंडिया भेजी जानी है तो ब्रिटिशर्स अमेरिका से पहले उस सामान और उस शिप को पहले यूके लेकर आएँगे और यूके में, यूके से फिर वो सामान जो है वो इंडिया जाएगा। अब मान लीजिए कि अगर ब्राजील से कोई चीज अमेरिका जानी है शिप से, तो वो डायरेक्ट ब्राजील से अमेरिका नहीं जाएगी, वो ब्राजील से पहले यूके जाएगी और उसके बाद फिर बेसिकली वो अमेरिका जाएगी। क्योंकि इसमें ब्रिटिशर्स करते ये थे कि अमेरिका से सस्ते दामों में चीजें खरीदते थे, उन पर महँगे स्टिकर्स का लेबल लगाते थे और फिर महँगे दामों में इंटरनेशनल मार्केट में बेचते थे, और फिर सस्ते दाम से जो भी रॉ मटेरियल या फाइनल गुड उन्हें इंटरनेशनल मार्केट से मिलता था, उन इंटरनेशनल मार्केट से सस्ते दामों से चीजें उठाते थे और अमेरिका में वो महँगे में बेचते थे। ये सबसे बड़ा एक रीजन था। दूसरी चीज हमें यह देखने को मिलती है export import policy. Tea, potato, tobacco या फिर जैसे अगर हम लोग रबर की भी बात करें तो ये जो भी चीजें अमेरिका में उस वक्त उगाई जाती थी उसके एक्सपोर्ट और इंपोर्ट पर अमेरिका के किसानों का, अमेरिका के लोगों का कोई हक नहीं था। ये सारे के सारे डिसीजन ब्रिटिशर्स ही लेते थे और 99% मुनाफा ये अपने पास ही रखते थे। इसके अलावा जब ये इतना ज्यादा एक्सप्लॉयटेशन हमें अमेरिका में अमेरिका के लोगों का देखने को मिलता है, तो जिस तरीके से हम लोग देखते हैं कि इंडियन रिवॉल्यूशन में स्वामी विवेकानंद और भगत सिंह जैसे इंटेलेक्चुअल हमें देखने को मिलते हैं, या फ्रेंच रिवॉल्यूशन में भी हमने इंटेलेक्चुअल क्लास के रोल को पढ़ा था, उसी तरीके से अमेरिकन रिवॉल्यूशन में भी हमें इंटेलेक्चुअल क्लास देखने को मिलती है। एग्जाम्पल के तौर पर थॉमस पेन, इन्होंने एक जर्नल निकाला था जिसका नाम था कॉमन सेंस। इसका मतलब ये होता है कि वो अवेयरनेस जगाने की कोशिश कर रहे थे अमेरिकन के बीच में रिवॉल्यूशन के लिए। या फिर बेंजामिन फ्रैंकलिन अलग-अलग आइडियोलॉजिकल सेंटर्स एस्टैब्लिश कर चुके थे। हेनरी पैट्रिक ने एक स्लोगन दिया था, गिव मी इंडिपेंडेंस, जैसे इंडिया के सिनेरियो में हम सुन चुके हैं, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा, ये समथिंग उसी तरीके का था। इसके अलावा एक और बहुत बड़ा रीजन रहा है कि यूके और फ्रांस के बीच में सेवन इयर्स वॉर भी चला है। आप लोगों को याद होगा अगर आपने फ्रेंच रिवॉल्यूशन का वीडियो IAS Origin के यूट्यूब चैनल पर देखा है तो मैंने आपको ये बताया था उस वीडियो में कि फ्रांस में किंग लुइस सिक्सटीन सिर्फ ये चाहते थे कि यूके जिस भी कंट्री में जाकर जिस भी कंट्री को गुलाम बना रहा है, फ्रांस अपनी आर्मी को उसी कंट्री में भेजेगा और यूके की आर्मी को हरा के वापस आएगा और यूरोप में अपनी इमेज जो है वो और बड़ी करेगा। तो जब यूके अमेरिका पहुंच चुका था अमेरिका को गुलाम बनाने के लिए, फ्रांस भी यूके के पीछे पीछे अपनी आर्मी लेकर अमेरिका पहुंच जाता है और अमेरिका के लोगों की मदद करनी शुरू कर देता है यूके को हराने के लिए। इस वॉर का भी बहुत ज्यादा फायदा देखने को मिला है। So IAS Origin is coming up with the new UPSC GS batch, जिसमें आपको लाइव क्लासेस, रिकॉर्डेड लेक्चर आपको बहुत सारा एक्सेस में मिलेगा, हार्ड कॉपी मटेरियल जो आपके घर तक आपको पहुंचाया जाएगा, डाउट रिजोल्यूशन क्लासेस और टॉपर सेशंस और आंसर राइटिंग जैसे बहुत सारे फीचर्स हैं। सभी फीचर्स को डिटेल में जानने के लिए डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया गया है उसे क्लिक करिए और IAS Origin के ऑफिशियल नंबर पर कॉन्टैक्ट करिए। अब यहां पर कुछ इंपॉर्टेंट इवेंट्स भी होते हैं अमेरिकन रिवॉल्यूशन में, जैसे कि Rockingham declaration and Townshend plan of 1767। यहां पर जो ब्रिटिशर्स हैं टोबैको या कॉटन का जो एक्सपोर्ट इंपोर्ट करते थे अमेरिका से, उस पर ड्यूटी बढ़ा देते हैं, यानी टैक्स बढ़ा देते हैं, यानी अमेरिका के जो लोग और किसान हैं उन पर पैसों का जो बोझ है वो और ज्यादा बढ़ जाता है। और इसकी वजह से यहां पर बॉस्टन में अमेरिकन जो है एक बहुत बड़ा प्रोटेस्ट करते हैं और सैमुअल एडम्स के अंडर वहां पर बॉस्टन मैसेकर होता है 1770 1770 में। जिस तरीके से इंडिया में हमें जनरल डायर के अंडर जलियांवाला बाग हत्याकांड या मैसेकर देखने को मिलता है, जेनोसाइड देखने को मिलता है, उसी तरीके का कुछ मैसेकर अमेरिका में भी बॉस्टन में हुआ था। इसके अलावा यहां पर लॉर्ड नॉर्थ की टी पॉलिसी भी एक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट इंसिडेंट है। यहां पर जो टी ट्रेड होता था अमेरिका से यूके जो करता था दूसरे देशों की तरफ, वहां पर बेसिकली टी ट्रेड पर ड्यूटी बढ़ा दी जाती है। यानी कि यूके अमेरिकन्स को यह कहते हैं कि जो भी चाय पत्ती हम तुम्हारे देश से दूसरे देशों में बेचेंगे वो बेसिकली क्या है कि उसका मैक्सिमम मुनाफा हम रखेंगे और उस पर टैक्स भी बढ़ा देंगे और वो टैक्स तुम्हें देना पड़ेगा। इस वजह से अमेरिकन्स जो पीजेंट्स हैं या फिर फार्मर्स हैं या फिर रिवॉल्यूशनरिस्ट हैं या कॉमन लोग हैं, वो इतने ज्यादा परेशान हो जाते हैं कि एक बहुत बड़ा इंसिडेंट होता है बॉस्टन में ही। अमेरिका के रिवॉल्यूशनरिस्ट या फिर जो आम लोग हैं बॉस्टन के पोर्ट या बंदरगाह पर जमा हो जाते हैं और जैसे ही यूके के जहाज हमें अमेरिकन को वहां पर दिखाई देते हैं कि दूसरे देशों से जो टी है वो अमेरिका आ रही है, तो वो सारे के सारे बेसिकली उस उन जहाजों पर चढ़ जाते हैं और बोरे बोरे में जो चाय पत्तियां होती हैं वहां पर या फिर जो टी होती है उसे अटलांटिक ओशन में फेंक देते हैं और इसे बॉस्टन टी पार्टी के नाम से जाना जाता है और यहीं से आपके अमेरिकन रिवॉल्यूशन की शुरुआत होती है, one of the most important incident. अब जैसे ही ये बॉस्टन टी पार्टी होता है तो अमेरिका में फर्स्ट फिलाडेल्फिया कन्वेंशन होता है 1774 में, जहां पर अमेरिकन्स के द्वारा यह डिमांड रखी जाती है कि ब्रिटेन को जितने ब्रिटेन ने जितने भी रेस्ट्रिक्शंस लगाए हैं अमेरिकन ट्रेड एंड कॉमर्स पे, वो सारे के सारे रेस्ट्रिक्शंस पूरी तरीके से खत्म किए जाने चाहिए। यानी अमेरिका अब अपनी आजादी लेकर रहेगा और अपने हिसाब से जितना भी एक्सपोर्ट इंपोर्ट करना है, जितना भी बिजनेस करना है, अमेरिकन्स अपने हिसाब से करेंगे, यूके के अंडर नहीं करेंगे। एक और इसमें डिमांड रखी गई, नो टैक्सेशन विदाउट रिप्रेजेंटेशन। अब यहां पर अमेरिकन्स की ये जो नो टैक्सेशन विदाउट रिप्रेजेंटेशन की जो डिमांड है वो एक तरीके से डुअल डिमांड है, क्योंकि अमेरिकन्स ने ब्रिटिशर्स को यह कहा कि अमेरिका में जो आपने पार्लियामेंट स्टैब्लिश कर रखी उसमें तो अमेरिकन्स बैठेंगे, लेकिन आप ब्रिटिशर्स ने अपने यूके, इंग्लैंड या ब्रिटेन में जो आपने एस्टैब्लिश कर रखी है अपनी पार्लियामेंट, उसमें भी अमेरिकन्स आकर बैठेंगे। ब्रिटिशर्स ने बोला भाई हमारी पार्लियामेंट में तुम आके क्यों बैठोगे? तो अमेरिकन्स ने कहा तुम अपनी पार्लियामेंट में बैठ के हमारे लिए जब कानून बनाओगे तो हमसे पूछे बिना कैसे कानून बना सकते हो। सो अमेरिकन्स की डिमांड थी कि अमेरिका की पार्लियामेंट में तो हम बैठेंगे ही बैठेंगे, लेकिन तुम्हारी यूके की पार्लियामेंट में भी हमको रिजर्वेशन दो, वहां पर भी हम आके बैठेंगे और देखेंगे कि तुम हमारे लिए क्या कानून बना रहे हो। अब ये जो बेसिकली रिप्रेजेंटेशन वाली डिमांड थी, इसको उस वक्त के यूके के किंग किंग जॉर्ज थ्री ने एक तरीके से रिवोल्ट कंसिडर कर लिया और यूके को बोला कि आपको अब अमेरिका के जो रिवॉल्यूशनरिस्ट हैं या लोग हैं उनके खिलाफ आपको मिलिट्री एक्शन जो है वो शुरू करना पड़ेगा। जैसे ही ये मिलिट्री एक्शन जो है वो शुरू हो जाता है, ये अमेरिकन वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस की शुरुआत कहलाता है। और उसके बाद सेकेंड फिलाडेल्फिया कन्वेंशन होता है फोर्थ ऑफ जुलाई 1776 में और अमेरिका अपने आप को पूरी तरीके से यहां पर इंडिपेंडेंट डिक्लेयर कर देता है। इसीलिए इस सेकेंड फिलाडेल्फिया कन्वेंशन की डेट को हम आज भी अमेरिका का इंडिपेंडेंस डे या स्वतंत्रता दिवस मानते हैं, फोर्थ ऑफ जुलाई। जैसे हमारा पंद्रह अगस्त है, उनका फोर्थ ऑफ जुलाई है। अब ये सेकेंड फिलाडेल्फिया कन्वेंशन में अमेरिका खुद को इंडिपेंडेंट तो डिक्लेयर कर देता है और इसके बाद थॉमस जेफरसन ये कहते हैं कि अमेरिका का खुद का कॉन्स्टिट्यूशन बनेगा, ह्यूमैनिज्म और वेलफेयर जो है हम लोग इसको आगे बढ़ाएंगे। और बाद में फिर ब्रिटेन हार जाता है अमेरिका के इस प्रोटेस्ट के सामने और जो तेरह की तेरह कॉलोनीज थी यूएसए की, जो तेरह टेरिटरीज थी, वो सारे के सारे साथ में आते हैं, डिमांड एक्सेप्ट कर लेते हैं और यूएसए यहां पर बन जाता है। जिस तरीके से सरदार वल्लभ भाई पटेल ने भारत की 565 डायनेस्टीज को मिलाकर इंडिया एज ए यूनियन बनाया, उसी तरीके से ये जो तेरह कॉलोनीज हैं ये इस फ्रीडम के एजेंडा को एक्सेप्ट करती है और इन 13 कॉलोनीज के जो टोटल 50 स्टेट्स थे, 50 स्टेट्स थे, वो साथ में आते हैं और बनता है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। और यहां पर अमेरिकन वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस के अंडर जॉर्ज वॉशिंगटन जो है वो ट्रीटी ऑफ पेरिस को यहां पर खत्म करते हैं और फाइनली ऑफिशियली 1783 में अमेरिका को इंडिपेंडेंस मिलती है। देखिए यहां पर दो डेट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। फोर्थ ऑफ जुलाई 1776 जब अमेरिका ने खुद कहा कि आज हम खुद को इंडिपेंडेंट डिक्लेयर कर रहे हैं, लेकिन ब्रिटिशर्स गए कब अमेरिका छोड़ के, ऑफिशियली लिखा पढ़ी में अग्रीमेंट में सब उनके हाथ में कब आया, वो 1783 में आया। तो ऑफिशियली जो है वो 1783 में अमेरिका आजाद हुआ है, लेकिन अमेरिकन सेलिब्रेट कब करते हैं, फोर्थ ऑफ जुलाई 1776। और फाइनली जब ये आपका ट्रीटी ऑफ पेरिस होता है कंप्लीट, यानी कि सारा का सारा सब कुछ खत्म होता है, इसे ही हम लोग अमेरिकन रिवॉल्यूशन के नाम से जानते हैं। लेकिन अमेरिकन रिवॉल्यूशन की कहानी यहीं खत्म नहीं होती। अमेरिका आजाद तो हो गया, अब संविधान भी बनाना है। प्रॉब्लम यहां पर यह आ चुकी थी कि इतने सालों तक, इतने डेकेड्स तक जब ब्रिटिशर्स ने अमेरिका पर राज किया था तो अफ्रीका से बहुत ज्यादा ब्लैक पॉपुलेशन जो ब्रिटिशर्स हैं वो अमेरिका लेकर आए थे, और वहां पर पहले तो सिर्फ व्हाइट पॉपुलेशन हुआ करती थी, अब अफ्रीका की ब्लैक पॉपुलेशन को उन्होंने मिक्स कर दिया। अब अंग्रेज तो छोड़ के चले गए अमेरिका को, लेकिन प्रॉब्लम यहां पर यह आ जाती है कि व्हाइट वर्सेस ब्लैक के रेस का जो डिस्क्रिमिनेशन है वहां पर शुरू हो जाता है और अमेरिकन सिविल वॉर की वहां पर शुरुआत होती है। और अमेरिका को इस सिविल वॉर से निकलने के लिए और सारी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए 60 से 80 सालों का वक्त लग जाता है, जिसे हम अमेरिकन सिविल वॉर कहते हैं। अगर उस इंटरेस्टिंग कहानी को आप डिटेल में और आसान भाषा में समझना चाहते हैं, so for that please stay tuned with IAS Origin. Like, share and subscribe this channel. I will see you in the next video. Thank you very much.